और इसी बीच पटना पेपर लीक में गिरफ्तार चिंटू ने भी EOU से पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है। चिंटू ने पूछताछ में पुलिस को बताया कि कैसे उस तक पेपर पहुंचा, चिंटू को कैसे पेपर मिला और प्रिंटर खराब होने की कहानी आखिर क्या है। जांच में अब तक ये बात सामने आई है कि 5 मई की सुबह चिंटू के मोबाइल पर प्रश्न पत्र और आंसर पहुंचा था। बताया जा रहा है कि जब हजारीबाग में एसबीआई से प्रश्न पत्र को लेकर ओसी स्कूल ले जाया जा रहा था तो रास्ते में ही पेपर लीक किया गया, जिसे पहले संजीव मुखिया को भेजा गया। संजीव मुखिया ने उसे अपने रिश्तेदार रॉकी को भेजा। रॉकी ने प्रश्न पत्र और आंसर को फिर चिंटू के पास भेजा। ये प्रश्न पत्र और आंसर की पीडीएफ के फॉर्म में भेजा गया था, जिसका प्रिंट निकालकर चिंटू ने पटना में अभ्यर्थियों के बीच बांटा। लेकिन इसमें भी एक लोचा हो गया। चिंटू ने EOU को पूछताछ में बताया कि रॉकी ने उसे सबसे पहले बायोलॉजी का प्रश्न पत्र और आंसर भेजा था। इसके बाद फिजिक्स का प्रश्न पत्र और आंसर शीट भेजा गया। आखिरी में केमिस्ट्री का प्रश्न पत्र और आंसर भेजा गया। ये सभी व्हाट्सएप के जरिए पीडीएफ के फॉर्म में भेजे गए थे, जिसके बाद चिंटू ने पटना के प्ले एंड लर्न स्कूल में इन सब का प्रिंट निकाला। वाईफाई प्रिंटर होने की वजह से मोबाइल से डायरेक्ट प्रिंट निकल गया, लेकिन 10 से 12 प्रिंट निकलने के बाद प्रिंटर खराब हो गया और इसकी वजह से सभी छात्रों को प्रश्न और आंसर का प्रिंट नहीं मिल पाया और बच्चे प्रश्नों को रट नहीं पाए। वहीं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने NEET paper leak case में बीजेपी पर हमला बोला। अखिलेश ने कहा कि जहां-जहां बीजेपी की सरकारें होती हैं वहां-वहां छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जाता है। अखिलेश ने आरोप लगाया कि बीजेपी की सरकार जानबूझकर पेपर लीक करा रहे हैं, जिससे नौजवानों को नौकरी और उनका आरक्षण ना मिल पाए।
देखिए, पेपर लीक कोई नई चीज नहीं है। आप पुराना भी उठा करके देखेंगे इतिहास, भारतीय जनता पार्टी की सरकारों में पेपर लीक हुए हैं और उत्तर प्रदेश में ये सबसे बड़ा सवाल निकल करके आया था जिसमें करोड़ों लोगों के साथ अन्याय हुआ। आप सोचिए, जहां आप इतनी टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हो, डिजिटल इंडिया की बात कर रहे हो, दुनिया के सबसे तरक्की बन के रास्ते पे ले जाने की बात कर रहे हो, वहाँ पेपर लीक हो रहा हो। आप पेपर लीक जानबूझकर करा रहे हो जिससे नौजवानों को नौकरी और उनका आरक्षण उनको न मिल जाए।
और विपक्ष NEET paper leak मामले पर सरकार पर हमलावर है, सरकार से सवाल पूछ रहा है। वहीं केंद्रीय मंत्री लल्लन सिंह ने इशारों ही इशारों में तेजस्वी पर निशाना साधा। लल्लन सिंह ने क्या कुछ कहा, कैसे विपक्ष को जवाब दिया, सुनिए।
तो पता चला है अभी जो साक्ष्य आया है, कौन गेस्ट हाउस बुक कराया, किसके कहने पर गेस्ट हाउस बुक हुआ, तो उसका ना सफाई दें, पहले उसका ना जवाब देंगे, क्योंकि ये तो साक्ष्य आ गया कि किसके कहने पर गेस्ट हाउस और कौन वहां गेस्ट हाउस में रटवा रहा था प्रश्न। इस पर सफाई दें। सफाई देने के बजाय अनर्गल आरोप लगाने से काम नहीं चलेगा। आर्थिक अपराध इकाई जांच कर रही है और साक्ष्य जिसके खिलाफ मिलेगा कार्रवाई करेगी।